नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 25 अक्टूबर 2021 और स्वागत है आपका एटोरियल डिस्कशन में। आज तीन इश्यूज हम डिस्कस करेंगे। यहाँ पर चार हैं, लेकिन दो आर्टिकल सेम हैं, जैसे ये भी क्लाइमेट चेंज से संबंधित है, ये भी नीचे वाला भी। पहले दूसरे आर्टिकल्स क्लाइमेट चेंज से संबंधित हैं, तो दोनों को कंबाइन करके डिस्कस करेंगे। इससे नीचे वाला आर्टिकल ये इंडिया सेंट्रल एशियन रिलेशंस के बारे में है और सबसे नीचे वाला आर्टिकल ये हिंदू का नहीं है, लाइव मिंट का है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है, इसे भी हम लाइव मिंट से डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन आज का ये है, discuss the important, importance and significance of Central Asia for India. Central Asia की इंडिया के लिए क्या सिग्निफिकेंस और इंपॉर्टेंस है उसे आपको डिस्कस करना है और ये भी कमेंट करना है कि इंडिया की जो central connect Central Asia policy है 2012 में आई थी, क्या ये अपने ऑब्जेक्टिव को अचीव कर पाई है या फिर नहीं, इस पर आपको कमेंट करना है। आज का कोट है, poverty is parent of revolution and crime. बताइए किसका कोट है ये? गरीबी जो है वो एक प्रकार से पेरेंट है, मदर है, फादर है रेवोल्यूशन और क्राइम का। जहां पर गरीबी है वहां पर आपको रेवोल्यूशन और क्राइम देखने को मिलेगा। ये कोट है देखो एरिस्टोटल का, याद रखिएगा। गरीबी के बारे में जब आपको लिखना हो तो ये चीज आप लिख सकते हो। इससे पहले कि हम डिस्कशन स्टार्ट करें, एक छोटी सी चीज देखो, हर साल एथिक्स में, ऐसे में या फिर जीएस में डायरेक्टली इनडायरेक्टली इस प्रकार का क्वेश्चन आ ही जाता है। एजुकेशन का क्या रोल है वैल्यूज इनकलकेट करने में? पता तो हम सबको ही है कि बहुत बड़ा रोल है एजुकेशन का। ब्रीफ में आपको थोड़ा सा बता देता हूं ताकि आंसर्स में आप लिख सको। देखो एजुकेशन जो है वो एक प्रकार से हमारी सोल की आर्किटेक्चर है। नेल्सन मंडेला ने एक बार बोला था कि एजुकेशन जो है वो सबसे बड़ा वेपन है वर्ल्ड को चेंज करने का। जब देखो बच्चे का जन्म होता है तो वो बिल्कुल खाली होता है, टेबुलर रासा, कुछ नहीं छपा हुआ होता है। तो बच्चा आगे जाके क्या बनेगा, कैसे बिहेव करेगा, कैसा उसका नेचर होगा, बहुत कुछ डिपेंड करता है कि उसको कैसी एजुकेशन मिली है। जैसे जैसे एजुकेशन मिलती है उसका माइंड जो है उस पर प्रिंटिंग होती जाती है और उसी से उस बच्चे का नेचर, करेक्टर, वो सब चीज़ें डेवलप होती हैं। इसीलिए समाज में एजुकेशन को इतनी ज़्यादा प्रायोरिटी दी जाती है, क्योंकि देखो समाज बरसों से जिन वैल्यूज़ को मतलब इंपॉर्टेंस देता आया है वो वैल्यूज़ बच्चों में देने के लिए एजुकेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। स्कूल में जब बच्चा जाता है, मतलब सबसे पहली टीचर जो है वो मदर ही होती है डेफिनेटली, लेकिन स्कूल के यहाँ पे हम बात करें, ऐसा क्वेश्चन अगर आ जाए कि role of schools in inculcating the education या फिर इन इनकलकेटिंग द वैल्यूज, ऐसा कुछ क्वेश्चन आ जाता है। स्कूल में बच्चा अपने साथी बच्चों को देखकर बहुत कुछ सीखता है, कोऑपरेशन की वैल्यू सीखता है, punctuality, commitment, sincerity, sharing, caring, fairness, helping, independence, responsibility, humility, pride, जितनी वैल्यूज आप लिख सकते हो, even social justice, gender equality, respect for elders, truthfulness, tolerance, peace, ये सब वैल्यूज जो है बच्चा स्कूल में जाके सीखता है। और आज के समय में देखो जो स्कूल का करिकुलम होता है ना, उसको उसी प्रकार से डेवलप किया गया है कि पढ़ते पढ़ते भी आपके अंदर जो वैल्यूज हैं वो आए। हमारे अंदर देख लो एथिक्स पढ़ते पढ़ते कितनी वैल्यूज आ जाती हैं।
तो ऐसे मतलब कुछ वैल्यूज का जिक्र आप जरूर करिएगा जब आप इस प्रकार के क्वेश्चन का आंसर करो। अब चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। First important article climate change से संबंधित है। आप जीएस पेपर थ्री के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। क्या कंटेस्ट है? देखो, 31 अक्टूबर से twenty six UN climate change conference of parties की मीटिंग स्टार्ट होगी। किस बात पर चर्चा होगी इस मीटिंग में, थोड़ा पीछे जाते हैं। देखो, 2015 में Paris climate change agreement sign हुआ था और इस एग्रीमेंट में विभिन्न देशों ने अपनी अपनी तरफ से कमिटमेंट की थी कि हम कितना एमिशंस कम करेंगे। जैसे देखो, इंडिया ने कमिटमेंट की थी कि 2030 आते आते इंडिया 2005 में जो एमिशन का लेवल था उसे 33 से 35 परसेंट तक कम करेगा। ये जो विभिन्न देशों ने कमिटमेंट्स की थी ना, इन्हें कहा जाता है नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशंस, यानी विभिन्न देशों ने अपनी अपनी तरफ से कमिटमेंट की थी। अब देखो, कुछ देशों ने तो अच्छा काम किया है अपनी इस कमिटमेंट्स को फुलफिल करने के लिए, बट देखो बावजूद इसके जो टारगेट रखा गया है कि अर्थ के एवरेज टेम्परेचर को 1.5 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा बढ़ने से रोकना है, ये टारगेट अचीव नहीं हो सकता फिलहाल की विभिन्न देशों की कमिटमेंट्स के हिसाब से। तो ये जो मीटिंग ऑर्गेनाइज होगी ना ट्वेंटी सिक्स्थ कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज की, इस मीटिंग में विभिन्न देशों से उम्मीद ये की जाती है कि वो और ज्यादा स्ट्रॉन्ग कमिटमेंट करें कि हम और ज्यादा एमिशंस को कम करेंगे, तब जाके इस टारगेट को अचीव किया जा सकता है कि अर्थ के एवरेज टेम्परेचर को 1.5 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा बढ़ने से रोका जाए। कुछ दिनों पहले सिक्स्थ असेसमेंट रिपोर्ट भी आई आईपीसीसी की, यानी intergovernmental panel on climate change की। इस रिपोर्ट पर काफी चर्चा हुई, लेकिन इस रिपोर्ट में जो एक बात बोली गई कि अगर हमें इस टारगेट को अचीव करना है कि अर्थ का एवरेज टेम्परेचर 1.5 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा ना बढ़ पाए, तो हमें एक चीज ये इंश्योर करनी होगी कि 2010 में एमिशन का जो लेवल था ना, 2030 आते आते एमिशन का लेवल उससे 45% कम होना चाहिए। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर अगर 100 यूनिट्स एमिट होती थी 2010 में, तो 55 यूनिट्स एमिशन हो 2030 आते आते। ये हमें इंश्योर करना ही होगा अगर हम चाहते हैं कि अर्थ का जो एवरेज टेम्परेचर है वो 1.5 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा ना बढ़ पाए। इसके बाद इशू आता है कॉमन बट डिफरेंशिएटेड रिस्पॉन्सिबिलिटी का। इसका क्या मतलब है? देखो, जो अभी क्लाइमेट चेंज देखने को मिल रहा है ये पिछले एक साल के एमिशंस का नतीजा नहीं है ना। जब से एमिशन चला आ रहा है, सबको आप मिलाओगे तब जाके ये क्लाइमेट चेंज जो अभी हो रहा है वो हो रहा है। तो जितना अभी तक टोटल एमिशन हुआ है पिछले 200-250 सालों में, उसमें देखो 75% तो डेवलप्ड कंट्रीज ने कंट्रीब्यूट किया है। यूएस, यूके जो ये डेवलप्ड यूरोपियन कंट्रीज हैं, इन्होंने। इंडिया जैसे देश तो बेचारे अभी भी डेवलप हो रहे हैं, वो डेवलपिंग हैं, अभी भी पूरी तरह से डेवलप वो नहीं हुए हैं। तो उन देशों की जो ये डेवलप कंट्रीज़ हैं, यूएसए जैसे देश हैं, इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी तो ज़्यादा बनती है ना, क्योंकि इन्होंने ही बिल्कुल क्रूड लैंग्वेज में बात करें तो इन्होंने ही ज़्यादा गंद फैलाया है। लेकिन बोला यह जा रहा है कि सबको इक्वल ट्रीटमेंट मिलेगी, यानी सबको उतना ही एमिशन कम करना पड़ेगा। ये तो गलत बात है ना, हमने एमिशन कंट्रीब्यूट ही कम किया है तो फिर हम उतना कम क्यों करें आपके समान। इसके बाद राइटर बोलते हैं, देखो 2030 के टारगेट से ध्यान भटकाने के लिए, 2030 का टारगेट क्या है याद कीजिए, आईपीसीसी ने अपनी जो सिक्स्थ रिपोर्ट में बोला था, अगर अर्थ के एवरेज टेम्परेचर को 1.5 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा बढ़ने से रोकना है तो 2010 में जितना एमिशन का लेवल था ना, उससे 45% कम करना है 2030 आते आते। तो इस इशू से ध्यान भटकाने के लिए अभी एक नया प्रपोजल दिया गया है, नेट जीरो 2050। नेट जीरो 2050 का मतलब ये है 2050 आते आते विभिन्न देश ये टारगेट अचीव करेंगे कि जितना वो कार्बन एमिट कर रहे हैं उतना ही एब्जॉर्ब होगा, यानी नेट जो कार्बन का एमिशन होगा वो जीरो होगा। ऐसा नहीं कि कार्बन एमिट नहीं होगा, एमिट तो होगा, जितना कार्बन एमिट होगा उतना ही एब्जॉर्ब हो जाएगा। तो ये जो इशू है, ये देखो ये लॉन्ग टर्म का है, पहले आप 2030 के इशू पर तो ध्यान दो, ऐसा राइटर बोलते हैं। तो ये जो ग्लासगो में ट्वेंटी सिक्स्थ मीटिंग होगी ना कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज की, ये बहुत निर्णायक साबित होगी, क्योंकि देखो जुलाई 2021 तक एक सौ चौरानवे में से एक सौ चौरानवे देश पार्टी हैं पेरिस क्लाइमेट चेंज एग्रीमेंट में, तो एक सौ चौरानवे में से 113 देश ऐसे हैं जिन्होंने अपने एनडीसी यानी नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन को इंक्रीज कर दिया है। क्या था वो? जैसे इंडिया ने बोला था कि 2030 आते आते हम 2005 में जितना एमिशन था उससे 33 से 35% कम करेंगे, तो ये जो एनडीसी वाला कमिटमेंट है ना, इसे विभिन्न देशों ने इंक्रीज कर दिया है। लेकिन देखो इसे इंक्रीज करने का फायदा क्या हो अगर आउटकम ना निकले। अगर देखो अभी के हिसाब से एमिशन होता रहा ना, तो 2030 आते आते जो एमिशन का लेवल होगा वो 2010 से 16.3% ज्यादा होगा। बल्कि सोच के देखिए, ये थोड़ा बहुत अगर कोई देश ज्यादा कमिट कर भी देता है तो उसका क्या रिजल्ट निकलेगा। 2030 वाला जो टारगेट है इसे अचीव करना जरूरी है। यूके, यूरोपियन यूनियन, इन्होंने अपना अपना टारगेट इंक्रीज किया है थोड़ा बहुत। ये बोलते हैं कि 2030 में हम, हमारा जो एमिशन का लेवल है, यूके बोलता है उसका 68% कम करेंगे जो 1990 में था। यूरोपियन यूनियन का ये कहना है कि 1990 में हमारा जो एमिशन का लेवल था ना, उसे हम 55% तक कम कर देंगे 2030 आते आते। लेकिन यूएसए ने अभी भी कोई खास कमिटमेंट नहीं की है इस डायरेक्शन में। पहले तो ट्रंप राष्ट्रपति थे तो USA Paris climate change agreement में बाहर ही आ गया था, लेकिन बाइडन के राष्ट्रपति बनने के बाद यूएसए ने यह बोला है 2030 आते आते हम हमारे एमिशन को 2005 में जितना एमिशन था ना, उससे 50 से लेकर बावन परसेंट तक कम कर देंगे। ये देखो बहुत ज़्यादा कम है, क्योंकि ध्यान दीजिएगा जो यूके, यूरोपियन यूनियन, वो तो 1990 में जो एमिशन था ना उसका 68% कम कर रहे हैं, 55% कम कर रहे हैं, लेकिन यूएसए 2005 में जो एमिशन था उसका सिर्फ 50 से 52% कम कर रहा है। तो कंपैरिजन में यूएसए बहुत कम कर रहा है अपना एमिशन कम। इसके अलावा और कौन-कौन से देश क्लाइमेट चेंज के प्रति ज़्यादा सीरियस नहीं हैं? रशिया, ब्राज़ील। ब्राज़ील में तो देखो अमेज़न फॉरेस्ट को काफ़ी तेज़ी से ख़त्म किया जा रहा है डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ के लिए। चाइना, चाइना बोलता है 2060 में हम नेट जीरो टारगेट को अचीव कर लेंगे, लेकिन उससे पहले फिलहाल देखो चाइना अंधाधुंध पावर जनरेशन कैपेसिटी डिप्लॉय कर रहा है। मैक्सिमम इंफ्रास्ट्रक्चर चाइना इस्टाब्लिश करना चाहता है 2030 से पहले पहले। 2030 इसलिए क्योंकि चाइना ने बोला है हमारा जो एमिशन है वो 2030 तक पीक पर पहुंच जाएगा। पीक जो होगी चाइना के एमिशंस की वो 2030 होगी, 2030 के बाद कम होना स्टार्ट हो जाएगा, ऐसा चाइना बोलता है। इसके बाद, इसके बाद इंडिया की बात करते हैं। देखो वैसे तो वर्ल्ड में टोटल जितना एमिशन होता है ना उसमें फिलहाल इंडिया 7% कंट्रीब्यूट करता है, लेकिन इंडिया में पॉपुलेशन भी तो काफ़ी ज़्यादा है ना, तो इंडिया में पर कैपिटा जो एमिशन है वो काफ़ी कम है। वर्ल्ड के एवरेज अगर पर कैपिटा एमिशन आप देखोगे उससे इंडिया का पर कैपिटा एमिशन काफ़ी ज़्यादा कम है, लेकिन चूंकि पॉपुलेशन इंडिया में ज़्यादा है इसलिए इंडिया वर्ल्ड का थर्ड लार्जेस्ट एमिटर है फिलहाल। इंडिया जी ट्वेंटी का मेंबर है और बड़ी इकोनॉमिक और इंडस्ट्रियल पावर है। इंडिया ने अभी तक तो देखो पेरिस क्लाइमेट चेंज में अपनी जो कमिटमेंट्स इंक्रीज करने का प्रेशर है उसे रेसिस्ट किया है, यानी विभिन्न देश इंडिया को बोल रहे हैं कि 2015 में आपने जो वादा किया था कि हम इतना एमिशन कम करेंगे, उस वादे को आप और ज़्यादा मजबूत बनाइए, यानी और ज़्यादा कमिटमेंट कीजिए। तो इंडिया के पास एक ऑप्शन देखो ये है, अभी इंडिया का जो टारगेट है ना कि 2030 आते आते 2005 में जितना एमिशन था उससे हम 33 से 35% एमिशन कम करेंगे, इसे इंक्रीज करके इंडिया 38 टू 40% कर सकता है। वैसे भी इंडिया हर साल 2% एमिशन तो कम कर ही रहा है, तो 2030 आते आते इंडिया 2005 के लेवल में जितना एमिशन था ना उससे 38 टू 40% तो कम कर ही देगा। और जो ये नेट जीरो का शोर है ना कि हाँ कौन से साल में कौन सा देश नेट जीरो टारगेट को अचीव करेगा, जैसे यूएसए ने बोला है 2005 50, चाइना ने बोल दिया 2060, तो इंडिया भी 2070 बोल सकता है। क्यों? क्योंकि देखो यूएस, चाइना इन देशों की रिस्पॉन्सिबिलिटी थोड़ी तो ज़्यादा बनती है क्योंकि ये एमिशन ज़्यादा कर रहे हैं। और बात रही इंडिया के उस टारगेट की कि 2030 में हम 2030 आते आते इंडिया में 450 गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी जो है वो प्रोड्यूस होगी।
इसके लिए हमें देखो अभी बहुत कुछ करना पड़ेगा। अगर इसी गति से चलते रहे तो हम इस टारगेट को तो अचीव नहीं कर सकेंगे। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया क्लाइमेट चेंज से संबंधित। चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल इंडिया और Central Asia रिलेशंस से संबंधित है। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। क्या कंटेस्ट है? इस महीने की शुरुआत में भारत के विदेश मंत्री S Jaishankar Central Asian countries की यात्रा पर गए थे। देखो, जहाँ एक तरफ अफगानिस्तान में तालिबान के आने के बाद इंडिया चिंतित है, उसी प्रकार से ये सेंट्रल एशियन कंट्रीज भी चिंतित हैं, क्योंकि इन देशों को भी अफगानिस्तान की धरती से ओरिजिनेट हुआ जो आतंकवाद है वो बुरी तरह से प्रभावित कर सकता है। तो एक प्रकार से अभी इंडिया और ये Central Asian countries same situation में हैं। तो जब हमारे विदेश मंत्री किर्गिस्तान की यात्रा पर गए तो उन्होंने 200 मिलियन डॉलर्स की लाइन ऑफ क्रेडिट एक्सटेंड की किर्गिस्तान को। इसके साथ साथ एक एमओयू भी साइन हुआ high impact community development projects को लेके। किर्गिस्तान के बाद विदेश मंत्री एस जयशंकर गए कजाकिस्तान। कजाकिस्तान की नूर सुल्तान जो इनकी कैपिटल है, वहाँ पर विदेश मंत्री ने फॉरेन मिनिस्टर्स की conference on interaction and confidence building measures को संबोधित किया। ये सिक्स्थ मीटिंग थी विदेश मंत्रियों की, विभिन्न देशों के विदेश मंत्रियों की। इस मीटिंग में बोलते हुए विदेश मंत्री ने चाइना के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के बारे में काफी कुछ बोला। जैसे देखो, ये बात सच है कि विभिन्न देशों को आज के समय में कनेक्टिविटी की आवश्यकता है, लेकिन जिस प्रकार से कोई देश अपने पैरोकियल इंटरेस्ट यानी संकीर्ण इंटरेस्ट को आगे प्रमोट करने की कोशिश कर रहा है कनेक्टिविटी के नाम पर, यह सच नहीं है। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने पाकिस्तान के बारे में भी बोला कि पाकिस्तान जो है वो क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म को प्रमोट कर रहा है। उसके बाद विदेश मंत्री एस जयशंकर गए आर्मेनिया की यात्रा पर। आर्मेनिया वही है जो अजरबैजान से युद्ध हार गया था। आर्मेनिया में एस जयशंकर ने आर्मेनिया के जो विदेश मंत्री हैं उनसे मुलाकात की और इस बात पर दोनों विदेश मंत्री सहमत हुए कि इंडिया और आर्मेनिया के बीच ट्रेड एंड जो कल्चरल एक्सचेंजेस हैं उन्हें इंक्रीज किया जाएगा। यानी जैसे इंडिया का कोई कल्चरल डेलीगेशन है वो आर्मेनिया की यात्रा पर आएगा, आर्मेनिया का कल्चरल डेलीगेशन इंडिया की यात्रा पर आएगा। वैसे देखो, आर्टिकल में ऐसा कुछ बोला नहीं गया है, लेकिन सीधा-सीधा आप अंदाजा लगा सकते हो अजरबैजान जो युद्ध जीता था वो देखो टर्की द्वारा सपोर्टेड था, और वो सारे देश जो टर्की के दुश्मन हैं जैसे साइप्रस है, ग्रीस है, उनके साथ इंडिया दोस्ती इंक्रीज कर रहा है क्योंकि टर्की पूरी तरह से पाकिस्तान के प्रति समर्पित है।
इस मौके पर विदेश मंत्री एस जयशंकर ने यह भी बोला, नागोर्नो काराबख जो कंफ्लिक्ट है अजरबैजान और आर्मेनिया के बीच, इसका समाधान शांतिपूर्वक ढंग से निकलना चाहिए Organisation for Security and Cooperation in Europe group के तहत। यह ग्रुप काफी पुराना है, 1975 में इस्टेब्लिश हुआ था और 57 के आसपास कंट्रीज मेंबर हैं इस ग्रुप के। इसके बाद यह बोला जाता है आर्टिकल में, देखो एससीओ जो ग्रुप है ना, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, शुरू में बना था तो यह बोला गया था कि इस पूरे रीजन में आतंकवाद को कम करने के लिए विभिन्न देशों के बीच जो भी मेंबर हैं इस ग्रुप के, उनके बीच कोऑपरेशन इस्टेब्लिश करेगा ये ग्रुप। लेकिन तालिबान सत्ता में आ चुका है अफगानिस्तान में, आतंकवाद का खतरा और भी ज्यादा बढ़ गया है, लेकिन एससीओ जो ग्रुप है वो कोई इफेक्टिवली काम नहीं कर रहा है। एससीओ के प्लेटफॉर्म पर विभिन्न देश अपने अपने इंटरेस्ट को प्रमोट करने की कोशिश करते हैं। जैसे पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने एससीओ के प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल किया झूठ बोलने के लिए कि देखो पाकिस्तान खुद आतंकवाद से पीड़ित है। नहीं, मतलब एससीओ जो ग्रुप है ना वो अफगान क्राइसिस के प्रति ठीक से रिस्पॉन्ड नहीं कर सका। मतलब जैसा रिस्पॉन्स होना चाहिए था एससीओ ग्रुप का अफगान क्राइसिस के ऊपर, वैसा रिस्पॉन्स नहीं रहा। इसके बाद आर्टिकल में यह बोला जाता है, देखो जब यूएसएसआर का डिसइंटीग्रेशन हो गया था ना उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में, तो इंडिया ने इन सेंट्रल एशियन कंट्रीज के साथ जो पहले यूएसएसआर का पार्ट हुआ करते थे उनके साथ रिलेशंस मजबूत बनाने की कोशिश की। इंडिया ने इन देशों को फाइनेंशियल एड प्रोवाइड की और डिप्लोमेटिक रिलेशंस भी इस्टेब्लिश किए। इंडिया ने विभिन्न सेंट्रल एशियन कंट्रीज जैसे कजाकिस्तान, तजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, इनके साथ स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट भी साइन किए। 2012 में इंडिया ने connect Central Asia policy launch की ताकि इन देशों के साथ वेरियस डोमेन्स में, जैसे पॉलिटिकल डोमेन में, इकोनॉमिक डोमेन में, हिस्टोरिकल और कल्चरल डोमेन में अच्छे रिलेशंस एस्टैब्लिश किया जा सके। बट देखो दिक्कत ये है, सेंट्रल एशियन कंट्रीज के साथ ना कनेक्टिविटी इंडिया की अच्छी इस्टेब्लिश हो पाती उससे पहले ही पाकिस्तान बीच में आ गया। तो इंडिया ने एक अल्टरनेटिव निकाला कि चाबहार पोर्ट डेवलप करते हैं ईरान में और सेंट्रल एशियन कंट्रीज के साथ ट्रेड होगा चाबहार पोर्ट के थ्रू, लेकिन उसमें भी इशू आ गया। ईरान अभी चाइना की तरफ ज़्यादा इंक्लाइंड होता जा रहा है। इस मौके का चाइना ने फ़ायदा उठाया। चाइना ने अपने belt and road initiative project के तहत सेंट्रल एशियन कंट्रीज के साथ रिलेशंस को मजबूत करना स्टार्ट कर दिया और कनेक्टिविटी अच्छी करनी स्टार्ट कर दी, तो इंडिया थोड़ा सा पिछड़ गया। बट अब एक बार फिर से इंडिया के पास मौका है। मौका क्यों है? क्योंकि देखो एक तरफ चाइना का जो belt and road initiative project है उसका एक एग्जाम्पल है चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर।
तो कैसे विभिन्न देश डेट ट्रैप में फंसते जा रहे हैं चाइना के, ये सेंट्रल एशियन कंट्रीज को भी पता लग रहा है। तो उन्हें अब ये पता लग रहा है चाइना जो पैसा दे रहा है उसके नेगेटिव रिपरकशंस देखने को मिलेंगे, यानी एक नेगेटिव माहौल बना है चाइना के इस प्रोजेक्ट के प्रति। इसलिए सेंट्रल एशियन कंट्रीज चाइना के ऊपर डिपेंडेंट नहीं होना चाहते, वो अपना जो एक्सपोर्ट या फिर दूसरा ट्रेड है उसे भी डाइवर्सिफाई करना चाहते हैं। देखो कोविड नाइन्टीन के दौरान जो कुछ हुआ, चाइना ने सप्लाई चेन्स को लेके विभिन्न देशों को ब्लैकमेल किया, मतलब कि हम आपको माल तभी भेजेंगे जब आप हमारी ये बात मानोगे, ऐसी ऐसी चीजें चाइना ने की हैं। तो अभी की सिचुएशन में विभिन्न देश चाइना के ऊपर अपनी जो निर्भरता है, डिपेंडेंसी है, उसे कम करना चाहते हैं, चाहे वो किसी भी चीज को लेके हो। इसके अलावा देखो, चूँकि चाइना जिंगजियांग रीजन में मुस्लिम्स के अगेंस्ट अत्याचार कर रहा है, तो सेंट्रल एशियन कंट्रीज में तो बहुत सारे मुस्लिम्स रहते हैं, ये चीज भी चाइना के अगेंस्ट माहौल क्रिएट करती है। अगला पॉइंट ये है, अफगानिस्तान के इशू पर सेंट्रल एशियन कंट्रीज इंडिया के साथ ज़्यादा इंटरेस्ट शेयर करते हैं बजाय के चाइना के। चाइना तो देखो सीधा सीधा पतली गली से निकल जाता है बोल के तालिबान को कि आप जो जिंगजियांग रीजन में इंसर्जेंट्स हैं उनके साथ कुछ मत कीजिएगा, बाकी हमारी पूरी सपोर्ट आपके साथ है। लेकिन इंडिया और सेंट्रल एशियन कंट्रीज जैसा हमने डिस्कस किया वो सेम बोट में हैं। तो अभी इसीलिए विदेश मंत्री एस जयशंकर सेंट्रल एशिया की यात्रा पर गए थे और आने वाले दिनों में और ज़्यादा कोऑपरेशन देखने को मिलेगा सेंट्रल एशियन कंट्रीज और इंडिया के बीच। यहाँ पर देखो सेंट्रल एशियन जो कंट्रीज हैं वो भी इंडिया की अहमियत समझते हैं, इसी वजह से जो अश्गाबात एग्रीमेंट है इसमें देखो विभिन्न देश शामिल हैं और ये एक मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी एग्रीमेंट है, तो इसमें इंडिया को भी शामिल किया गया है इंडिया की अहमियत के चलते सेंट्रल एशियन कंट्रीज के लिए। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया इंडिया सेंट्रल एशियन रिलेशंस के बारे में, सेंट्रल एशियन कंट्रीज के साथ रिलेशंस के बारे में। अब चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल लाइव मिंट का है, चाइना की हाइपरसोनिक मिसाइल से संबंधित। आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। क्या कंटेस्ट है? हाल ही में चाइना ने देखो अपनी हाइपरसोनिक मिसाइल का टेस्ट किया। हाइपरसोनिक मिसाइल जो साउंड की स्पीड से पाँच गुना ज़रा तेजी से चल सकती है। चाइना ने जो ये टेस्ट किया इसमें मिसाइल ने पूरे ग्लोब का चक्कर लगाया अपने टारगेट को हिट करने से पहले, लेकिन मिसाइल ने टारगेट को एग्जैक्टली हिट नहीं किया, 24 मील दूर हिट किया। 24 मील मतलब 36 किलोमीटर से ज़्यादा टारगेट जो है मिसाइल मिस कर गई। राइटर कहते हैं देखो जब चाइना ने अपनी इस हाइपरसोनिक मिसाइल का एक्सपेरिमेंट किया ना, तो यूएस के न्यूज़पेपर्स में चाइना के इस एक्सपेरिमेंट को काफ़ी तवज्जो मिली। ऐसी खबरें भी आई कि चाइनीज एजेंसीज जो हैं वो शॉक्ड हैं कि मतलब चाइना ने ये एक्सपेरिमेंट कैसे कर लिया।
राइटर कहते हैं, देखो ये कुछ नहीं है मतलब सिर्फ़ एक्टिंग है यूएस की। एक्टिंग कैसे है? काफ़ी समय से ना चाइना के साइंटिस्ट हाइपरसोनिक मिसाइल्स की डेवलपमेंट से संबंधित आर्टिकल्स पब्लिश कर रहे थे। तो पता था कि चाइना ये जो मिसाइल है वो डेवलप करने वाला है, उनके पास टेक्नोलॉजी जो है वो आ गई है। ऐसा नहीं हो सकता यूएसए अवेयर नहीं था कि हाँ चाइना चोरी छुपे ये हाइपरसोनिक मिसाइल का डेवलपमेंट कर रहा था। ऑलमोस्ट ये खुली किताब की तरह था। लेकिन फिर भी यूएस में जो रिएक्शन है वो एग्जैजरेशन है। उसका रीजन भी है। रीजन क्या है? देखो, जब किसी बच्चे को अपने पेरेंट्स से कोई चीज लेनी होती है ना, तो वो बच्चा क्या बोलता है, मेरे दोस्त राहुल के पास भी वो चीज है, वो खिलौना है, वो मोबाइल है, तो आप मुझे भी दिलवा दीजिए। अपने दोस्त का एग्जाम्पल देता है। वही यूएसए में होगा। चाइना ने डेवलप कर लिया, यूएसए एक्टिंग कर रहा है, अब यूएसए भी इस टेक्नोलॉजी को या फिर इससे भी अच्छी टेक्नोलॉजी को डेवलप करेगा। इससे पहले अगर यूएसए डेवलप करता तो फिर शायद यूएसए के ऊपर विभिन्न देश सवाल उठाते। चाइना के ऊपर तो कोई सवाल उठाता ही नहीं है। चाइना का जो रवैया है वो रिस्पॉन्सिबल नहीं है। कोविड नाइनटीन के दौरान आपने देखा भी। तो चाइना के इस टेस्ट के अगेंस्ट अब यूएस की जो कांग्रेस है वो शायद और ज्यादा फंड्स एलोकेट करेगी कॉम्पिटिटिव टेक्नोलॉजी को डेवलप करने के लिए, और शायद यूएसए कर भी रहा होगा, मतलब ये तो बोलने की बात है। कई सारे यूएसए के एक्सपर्ट्स ने इसे स्पुतनिक मूवमेंट कहा। स्पुतनिक मूवमेंट तब आई थी जब कोल्ड वार चल रहा था यूएसए और यूएसएसआर के बीच में। तब सोवियत यूनियन ने उन्नीस सौ सत्तावन में आर्टिफिशियल सैटेलाइट अर्थ के ऑर्बिट में प्लेस किया था। उसके बाद तो देखो यूएस और यूएसएसआर के बीच की जो राइवलरी है वो स्पेस में भी पहुँच गई थी। अब क्वेश्चन ये उठता है, चाइना ने जो हाइपरसोनिक मिसाइल डेवलप की है, क्या इससे मतलब बहुत फायदा होगा चाइना को? इसका आंसर है नो। देखो वैसे ये बात तो साफ है, चाइना ने हाइपरसोनिक मिसाइल डेवलप की है, कुछ तो उन्होंने इनोवेटिव डेफिनेटली किया ही होगा, अच्छा मतलब उन्होंने साइंस डेवलप की है जो कि उनकी एक अचीवमेंट है। बट अगर युद्ध के क्षेत्र में बात करें तो इससे चाइना को खास फायदा होगा नहीं, क्योंकि इससे पहले भी चाइना के पास में इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं जिनकी रेंज 12,000 से लेकर 15,000 किलोमीटर के बीच में है। मतलब चाइना के पास ऑलरेडी ऐसी मिसाइल्स हैं जो यूएसए के किसी भी हिस्से में वार कर सकती हैं। तो ऐसा तो कुछ खास नहीं होगा हाइपरसोनिक मिसाइल के साथ में जो पहले इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल्स के साथ में नहीं था। लेकिन एक चीज यहां पे बताने लायक यह है जो राइटर बार-बार जिस पे फोकस कर रहे हैं, न्यूक्लियर डेटरेंस। क्या इस मिसाइल को डेवलप करने के बाद यूएसए के न्यूक्लियर वेपन से चाइना बच जाएगा? नहीं बचेगा। देखो 2002 में ना यूएसए ने डिसाइड किया था कि हम एंटी बैलिस्टिक मिसाइल ट्रीटी से बाहर आते हैं, और 2002 के बाद यूएसए ने बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस पर काम करना स्टार्ट कर दिया ताकि यूएसए अपने बॉर्डर पर चारों ओर ऐसी दीवार बना सके जिसे कोई भी मिसाइल ना भेद सके। ऐसी यूएसए दीवार बनाना चाहता है कि किसी भी देश से मिसाइल आ जाए, चाहे नॉर्थ कोरिया से, चाइना से, रशिया से, वो यूएसए की दीवार को पार ना कर पाए।
एक तरफ देखो जहाँ यूएसए ऐसी दीवारों को बनाने की कोशिश कर रहा है, यानी एंटी बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस बनाने की कोशिश कर रहा है, दूसरी तरफ रशिया, चाइना ये देश लगातार ऐसी मिसाइल बनाने की कोशिश कर रहे हैं जो यूएसए की दीवार को भेद सके और यूएसए को भी एक डर महसूस हो। वो डर देखो इसलिए जरूरी है क्योंकि कल को अगर यूएसए ने चाइना और रशिया के ऊपर हमला कर दिया तो बदले में यूएसए को डर होना चाहिए ना कि हमने तो हमला कर दिया, अब चाइना और रशिया भी हमारे ऊपर हमला कर सकते हैं। ये जो डर है ना, यही तो यूएसए को रोकेगा चाइना और रशिया के ऊपर हमला करने से। अगर ये डर खत्म हो गया ना, अगर यूएसए के पास एंटी बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस पूरी तरह से कारगर हो गया, ऐसी दीवारें यूएसए ने बना ली, फिर तो यूएसए को डर ही खत्म हो जाएगा, फिर तो यूएसए चाइना और रशिया के ऊपर हमला कर देगा, जो कि रशिया और चाइना नहीं चाहते। इसीलिए एक तरफ जहाँ यूएसए एंटी बैलिस्टिक डिफेंस पर काम कर रहा है, वहीं दूसरी तरफ रशिया चाइना ऐसी मिसाइल्स डेवलप बनाने की लगातार कोशिश कर रहे हैं जो यूएसए की दीवारों को भेद सके। और वैसे देखो, जानबूझकर चाइना जो है वो अपनी टेक्नोलॉजिकल कैपेबिलिटी को बहुत ज्यादा बढ़ा चढ़ा के बताता है। बढ़ा चढ़ा के इसलिए बताता है ताकि एक डर का माहौल पैदा किया जा सके और यूएसए चाइना के साथ ज्यादा पंगा लेना। लेकिन देखो ये चीज बैकफायर भी करती है। बैकफायर इसलिए करती है क्योंकि इसी हफ्ते यूएस के राष्ट्रपति बाइडन ने ताइवान को डिफेंड करने के प्रति अपनी कमिटमेंट जाहिर की। इसके साथ साथ यूएसए की कांग्रेस जो है वो और ज्यादा फंड्स एलोकेट करेगी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के वेपन्स डेवलप करने के लिए। तो चाइना की जो रणनीति है कि अपनी टेक्नोलॉजिकल कैपेबिलिटी को बढ़ा चढ़ा के बताया जाए, ये बैकफायर भी करती है। अब बात आती है इंडिया को क्या करना चाहिए ऐसी सिचुएशन में। देखो सबसे पहले तो इंडिया को नो फर्स्ट यूज का नारा और बुलंद करना चाहिए। अभी देखो एनपीटी ट्रीटी है, नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी है कि सिर्फ पाँच देशों के पास न्यूक्लियर वेपन हो सकता है जो सिक्योरिटी काउंसिल के परमानेंट मेंबर हैं। लेकिन इंडिया ऐसी ट्रीटी को हवा दे सकता है नो फर्स्ट यूज, मतलब कोई भी देश जिसके पास न्यूक्लियर वेपन है वो पहले यूज नहीं करेगा न्यूक्लियर वेपन को। इंडिया ने तो ऑलरेडी देखो न्यूक्लियर, इंडिया की ऑलरेडी एक no first nuclear use policy है, चाइना की भी है। तो इंडिया इस no first use nuclear weapon के नारे को बुलंद करता है ना, तो फिर वो नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी वाले जो एग्रीमेंट है ना वो इररिलेवेंट हो जाता है। और यही तो इंडिया चाहता है कि ग्लोबल कम्युनिटी जो है वो इंडिया के पास न्यूक्लियर वेपन है इस सच को अब एक्सेप्ट कर ले। ये तभी पॉसिबल होगा कि ये इररिलेवेंट हो जाए और नो फर्स्ट यूज को सभी देश अपना लें। तो इंडिया ने तो ऑलरेडी नो फर्स्ट यूज की न्यूक्लियर पॉलिसी अपना के रखी है। दूसरी चीज इंडिया ये कर सकता है, स्पेस सिचुएशनल अवेयरनेस। जैसे देखो मैरीटाइम डोमेन की अवेयरनेस होती है ना, कहां पे समुद्र के नीचे रिसोर्सेज हैं, कहां पे कैसी टोपोग्राफी है समुद्र के नीचे, उसी प्रकार से स्पेस सिचुएशनल अवेयरनेस भी होती है, कहां पे कौन सा ऑब्जेक्ट मिलने की संभावना है। तो इंडिया अपनी स्पेस सिचुएशनल अवेयरनेस को इंक्रीज करें, इससे ना सिर्फ इंडिया भी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी को डेवलप कर सकेगा, अच्छे से उसे यूज कर सकेगा, बल्कि ये जो टेक्नोलॉजी है ना स्पेस सिचुएशनल अवेयरनेस की, इसकी सहायता से अगर प्रोजेक्ट्स डेवलप किए जाते हैं तो वो बिकते भी हैं। तीसरी चीज इंडिया क्या कर सकता है? तीसरी चीज इंडिया इन्वेस्ट कर सकता है फिजिक्स में, मटेरियल में, एंटी सैटेलाइट इंजीनियरिंग में, हाइपरसोनिक सिस्टम में। बात देखो ये नहीं है कि जिस रास्ते पर चाइना और यूएस जा रहे हैं हमें भी उस रास्ते पर चलना है, लेकिन अगर की टेक्नोलॉजी एरियाज में इंडिया इन्वेस्ट करता है तो फ्यूचर में इंडिया के पास ज्यादा ऑप्शंस अवेलेबल रहेंगे अपने कार्ड्स प्ले करने के लिए। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया चाइना के हाइपरसोनिक मिसाइल की डेवलपमेंट से संबंधित। हमारी आज की इस डिस्कशन में इतना ही है। आज हमने तीन इश्यूज को डिटेल से डिस्कस किया। Thank you, thank you very much for discussion.